हेलो बच्चों, good morning, welcome to Doubtnut. तो बच्चों कैसे हैं आप सभी? I am sure बच्चों आप सब हो फिट और हेल्दी, सब कर रहे हो अपनी तैयारी बहुत अच्छी तरह और साथ ही साथ रख रहे हो बच्चों अपनी सेहत का ध्यान भी। तो जैसा कि आप जानते हैं बच्चों, मेरा नाम है सीमा चौहान और मेरे साथ आप पढ़ते हैं अपनी क्लास एट्थ का मैथ। और क्लास एट्थ के मैथ्स में बच्चों आज हम पहुंच गए हैं अपने लेक्चर नंबर फोर पर, जो कि हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर फोर्टीन FACTORISATION से, ठीक है। और FACTORISATION में बच्चों आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं और वो है division of polynomials. Division of polynomials बच्चों बेहद ही खास टॉपिक है, साथ ही साथ आप बच्चों के लिए नया भी है और ख़ास इसलिए क्योंकि ये आपके नाइन टेंथ क्लास में भी आपके काम आने वाला है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं बच्चों हमारा टाइम टेबल, ठीक है। सबसे पहले टाइम टेबल है और टाइम टेबल में जैसे कि आपको पता है दस बजे से आपकी क्लासेस लगनी शुरू हो जाती हैं। तो दस बजे होती है बच्चों साइंस की क्लास, ग्यारह बजे होती है मैथ्स की क्लास, एक बजे होती है इंग्लिश वोकेबलरी की क्लास, उसके बाद तीन बजे होती है स्पोकन इंग्लिश की क्लास। तो ये तो हुआ मॉर्निंग का टाइम टेबल। और इवनिंग में बच्चों चार बजे से आपकी क्लासेस लगनी शुरू हो जाती हैं। चार बजे होती है बच्चों इंग्लिश ग्रामर की क्लास, पाँच बजे सोशल साइंस की क्लास, फिर छः बजे मैथ्स की, सात बजे साइंस की और आठ बजे होती है मैथ्स की क्लास, ठीक है। तो ये इवनिंग का टाइम टेबल है, दोनों टाइम टेबल को याद रखो और अपनी क्लासेस अटेंड करो, ठीक है। चलो अब उसके बाद बढ़ते हैं बच्चों आपके जो फेवरेट पार्ट है उसकी तरफ, और फेवरेट पार्ट है आप बच्चों का क्विज, है ना। तो चलिए बच्चों क्विज में देखते हैं यहाँ पर कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या है और कैसे सॉल्व करते हैं आप बच्चे। फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारे पास ये, इसमें आपको फैक्टराइज करना है twelve A square B minus nine A B square plus six A B. आप मेथड देखेंगे कि आप बच्चे कौन सा लगाएंगे इसमें, और वैसे तो दिख ही रहा है कि कौन सा लगेगा क्योंकि उसमें स्क्वायर वाली टर्म आप खुद ही समझ जाओगे है या नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास फैक्टराइज करना है two n square plus three n को।
चलिए देखते हैं बच्चों इनका आंसर। फर्स्ट हमारे पास है, देखो यहाँ से जब आपको ऐसी टर्म गिवन हो जिसमें मान लो यहाँ पर स्क्वायर है लेकिन यहाँ पर भी आपको ए बी दिख रहा है, यहाँ भी ए बी दिख रहा है, यहाँ भी ए बी दिख रहा है, तो ऐसा कुछ तो हो सकता है। देखो इन तीनों में से बच्चों ए बी कॉमन आ जाए, है ना, ले सकते हैं ना ए बी तो कॉमन ले लेंगे। फिर हम देखेंगे देखो इनके साथ जो ये कॉफिशिएंट लगे हुए हैं ना, इन कोफिशिएंट्स में से क्या कॉमन आ सकता है। तो अगर कोफिशिएंट्स में से भी कोई चीज़ कॉमन आ सकती है तो वो चीज़ हम ले लेंगे, ठीक है। तो ट्वेल्व को देखो क्या कर सकते हैं, ट्वेल्व को बच्चों हम लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री, नाइन को लिख सकते हैं हम थ्री इंटू थ्री और सिक्स को लिख सकते हैं हम थ्री इंटू टू, मतलब इसके फैक्टर हो गए इन सबके। यहाँ से थ्री, थ्री और थ्री हर एक में आ रहा है, इसका मतलब तो ये जो थ्री है वो तीनों का ही फैक्टर है, तो यानी कि एक तो हम थ्री ले सकते हैं। फिर यहाँ पर A B A B A B सब में ही है, तो एक ए और एक बी कॉमन ले लेते हैं। अगर कोफिशिएंट की बात करें तो बच्चों ट्वेल्व के दो फैक्टर है, थ्री और फोर, तो थ्री तो हमने कॉमन ले लिया, अब आ जाएगा यहाँ पर फोर। साथ ही साथ ए स्क्वायर बी है, तो ए स्क्वायर में से ए तो हमने बाहर ले लिया एक, तो एक ए अंदर और दूसरा बी भी बाहर आ गया है, तो यहाँ पर बी बचा ही नहीं। फिर यहाँ लगाएंगे माइनस, फिर नाइन में से बच्चों एक थ्री हमने ऑलरेडी बाहर ले लिया है, फिर यहाँ पर है ए बी स्क्वायर, तो ए बाहर जा चुका है, एक बी अंदर रह जाएगा, ए और बी बाहर जा चुके हैं एक एक, बी तो क्योंकि दो थे तो एक अंदर रह गया, एक बाहर चला गया। उसके बाद सिक्स, सिक्स के हम बना सकते हैं टू, और ए बी ये दोनों ही बाहर हो गए तो टू का टू बचेगा। अब ये ऑप्शन कहाँ है ये आपको देखना है। देखिए ज़रा, बताओ ज़रा, three A B four A minus three B C option है ना, तो करेक्ट आंसर बच्चों यहाँ से हुआ ऑप्शन सी। इनको बहुत अच्छे से समझना है, इसीलिए आपको धीरे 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 आराम से मैं समझा रही हूँ ताकि आपको समझ आए कि कॉमन आप बच्चों को कैसे निकालना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब इसमें ऐसा भी हो सकता है, देखो ऊपर जो ए है ऑप्शन वो बच्चे भी कुछ जल्दबाजी में टिक कर जाएं, लेकिन साइन का ध्यान रखना नेगेटिव, ठीक है। चलो सेकंड में चलते हैं बच्चों। सेकंड में हमारे पास है यहाँ पर two n square plus three n. अब हमें दिख रहा है कि एन और एन तो दोनों में है, बट टू यहाँ पर है, थ्री यहाँ पर है, तो दोनों में कुछ कॉमन नहीं है। या कहें कि वन कॉमन है तो वन तो सब में ही कॉमन होता है, तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एन, अंदर रह जाएगा हमारे पास टू एन और थ्री एन में से एन चला गया तो थ्री बचा, तो n into two n plus three क्या बचेगा, n into two n plus three, मतलब option C is correct option, ठीक है। अब जल्दी से बताओ दोनों क्वेश्चन किसके सही है। देखो ये जानना बहुत जरूरी है क्योंकि ये चैप्टर बेहद खास है, तो अगर ये आपको समझ आ रहा है तो इसका मतलब भाई जो आपकी आने वाली क्लासेस होंगी ना उनमें भी आपकी बहुत हेल्प होने वाली है।
चलो आगे बढ़े, ऑल राइट है। चलो जिनके दोनों के दोनों सही हैं उन बच्चों को मिलते हैं टू आउट ऑफ टू और विद गुड, है ना, गुड के साथ वेरी गुड। चलो आगे देखते बच्चों, आगे है आपके लिए डाउटनट लाया है वीआईपी कोर्स, और ये वीआईपी कोर्स बच्चों आप लोगों के लिए बेहद खास और ज़रूरी भी रहेगा, क्योंकि इसमें आपको टीचर्स की पढ़ाई हुई क्लासेस मिलेंगी जिसमें टीचर्स आपको बहुत अच्छे से पढ़ाएंगी, साथ ही साथ नोट्स होंगे, आपके टेस्ट होंगे, एनसीईआरटी के सॉल्यूशन मिलेंगे और भी डिफरेंट रेफरेंसेस बुक के आपको सॉल्यूशन मिलेंगे। फिर बच्चों आपको पढ़ाएंगे बेस्ट टीचर्स जिन्होंने स्कूल्स में भी पढ़ाया हुआ है, वहाँ भी उनके पढ़ाए रिजल्ट अच्छे आए हैं, तो ये होंगे आपके टीचर्स जो आपको पढ़ाएंगे साइंस और मैथ्स। इनको आप जानते हैं, निष्ठा मैम और आरिशा मैम और आरुषि मैम और भारती मैम। इसके अलावा बच्चों हमारे और वीआईपी कोर्सेज में बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। देखो हम जो इतनी मेहनत कर रहे हैं वो किस लिए करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं हम, आप लोगों के लिए क्वेश्चंस लाते हैं, हम आप लोगों के लिए मटेरियल इकट्ठा करते हैं और आप लोगों को हर तरह से समझाने की कोशिश करते हैं, वो इसीलिए ताकि आप बच्चों के आए अच्छे मार्क्स और कहीं ना कहीं देखो आपका, आपके पेरेंट्स का और डाउटनट सबका ही नाम रोशन हो, है ना, और साथ ही साथ हमारा भी। तो बच्चों ऐसे ही हमारे साथ बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं जिन्होंने बहुत अच्छा अपने एग्जाम में परफॉर्म किया। इसके अलावा डाउटनट का काम जैसा कि आप जानते हैं कि आपके डाउट सॉल्व करना है, चाहे वो आपके कॉन्सेप्ट से रिलेटेड हो या हो किसी क्वेश्चन से रिलेटेड। तो आपको इस कोर्स के दौरान जो होमवर्क, नोट्स और टेस्ट के क्वेश्चंस मिलेंगे सबके साथ होंगे उनके वीडियो सोल्यूशन। फिर क्लास चाहे आप क्लास के टाइम पर देखना या फिर देखना बाद में, हर केस में ही आपके डाउट्स को सॉल्व किया जाएगा। तो बच्चों ये है नंबर, इस पर आप मिस कॉल देकर इस कोर्स के बारे में और जानकारी ले सकते हैं और साथ ही साथ क्या कर सकते हैं, कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आप में से कितने बच्चे इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं वो मुझे बताएंगे अभी पोल के थ्रू। तो जल्दी से बताइए कितने बच्चे इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं। चलिए डन है बच्चों। <clears throat> आगे है बच्चों, डाउटनट आपके लिए लाया है इंग्लिश का, मतलब इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स है ना, स्पोकन इंग्लिश का, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं, वैसे तो बच्चों को इंग्लिश लिखने में भी प्रॉब्लम होती है, बोलने में भी, पर लिखने के लिए तो आपकी इतनी सारी क्लासेस, ग्रामर की क्लासेस सब चल ही रही है, तो बहुत सारे बच्चे चाहते थे कि कुछ स्पोकन में शुरू किया जाए। तो बच्चों आपके लिए ये इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स स्टार्ट किया गया है जो कि अभी स्टार्ट होगा एट्थ जुलाई से। तो आप में से कितने बच्चे इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं वो भी हमें बताएंगे, ठीक है। आपकी स्क्रीन पर बच्चों अभी एक पोल आएगा और उसके पोल के थ्रू आप हमें बताएंगे कि कितने बच्चे इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, मतलब कि कैसे बोलना से बोले, मतलब इंग्लिश में वो कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं। चलिए बताइए आप में से कितने बच्चे इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं। आपकी स्क्रीन पर अभी एक पोल आएगा, उस पोल के थ्रू आप हमें बताएंगे।
डन। चलो अब बच्चों, अब आते हैं हम अपने टॉपिक पर, और टॉपिक में हमें division of a monomial by another monomial, ठीक है, हम क्या करेंगे, डिवीजन स्टार्ट करेंगे और डिवीजन में हम स्टेप बाय स्टेप सीखते जाएंगे। नॉर्मल नंबर की डिवीजन तो हम सबने पढ़ी हुई है और इतना हम छोटी क्लासेस से प्रैक्टिस करते ही आए हैं, करते हुए आए ना। तो अब हम क्या करेंगे, हम एल्जेब्राइक एक्सप्रेशन जो है उनको डिवाइड करेंगे, मतलब मोनोमियल, बायनोमियल, ट्राइनोमियल, पोलिनोमियल। तो उसमें सबसे पहले बिल्कुल बेसिक, मतलब मोनोमियल को मोनोमियल से क्या करते हैं, डिवाइड करके देखते हैं। मोनोमियल का मतलब होता है बच्चों जिसमें एक टर्म होती है, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था ना, मोनोमियल होते हैं जिसमें होती है सिंगल टर्म, मतलब जिसमें होती है वन टर्म, उसको बोलते हैं मोनोमियल। अब कैसे डिवाइड करेंगे, डिवाइड करने का प्रोसेस बिल्कुल इजी है, लेकिन स्टेप बाय स्टेप आपको सीखना है और इसमें कई तरह की वैरायटी है। इसमें आपका कंफ्यूजन पता है क्या रहेगा, जैसे मान लो कोई टीचर कभी आपको किसी तरीके से बताएगी, कभी कोई किसी तरीके से, या फिर ऐसा होगा कि किसी क्वेश्चन के लिए कोई टेक्निक होगी, दूसरे के लिए कोई टेक्निक होगी। लेकिन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके सारे के सारे मेथड बताऊंगी ताकि आपको पता चले कि किस क्वेश्चन के लिए है कौन सा बेस्ट मेथड, ठीक है, वो पता होना चाहिए ना। ऐसा ना हो कि हम एक टेक्निक सीख लें और किसी क्वेश्चन के लिए वो बहुत लंबी टेक्निक हो, तो भाई वो क्यों लगाएं, फिर हम कोई दूसरी लगा सकते हैं उसके लिए, है ना। तो क्या-क्या मेथड रहेंगे इनके बारे में अभी हम स्टेप्स बाय स्टेप चलते जाएंगे। जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, जब खड़ा होकर चलना सीखते हैं तो छोटे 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 कदम वो लेकर चलते हैं, फिर धीरे धीरे बड़े होते भाई और बड़े कदम लेकर और फिर भागना शुरू कर देते हैं, जैसे अब आप बच्चे बड़े हो गए हैं, ठीक है। तो ये हमारे डिवीजन का जो है फर्स्ट स्टेप। इसमें देखो क्या करना है। सबसे पहले ये मोनोमियल और ये मोनोमियल, जैसे आप डिवाइड करने के लिए लिखते हो इनको अपॉन की फॉर्म में ऐसे लिख लो, six x raise to power cube cube upon x. अब ऐसे तो आप इसको सिंपल काट भी सकते हो, ऐसे टू थ्री ज़ा सिक्स पे कट जाता है ना। और अगर किसी को ये पता नहीं चल रहा भाई कैसे कट जा रहा है, वैसे तो ये मान के मैं चल रही हूँ कि आप एट्थ क्लास के बच्चे हैं, आपको इतना तो पता है कि टू को सिक्स से कैसे काटते हैं, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर आप चाहो तो लॉज ऑफ एक्सपोनेंट लगा सकते हो कि भाई वन बाय एक्स है तो ऊपर जाकर माइनस वन बन जाएगा, फिर यहाँ से जब ये ऊपर जाएगा, ये तो ऑलरेडी ऊपर है, six x raise to power three into x raise to power minus one, है ना, और नीचे हो जाएगा टू, इसको कैंसिल करेंगे ये आएगा थ्री, तो ये आ जाएगा टू इंटू एक्स। उसके बाद बच्चों बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है, ये हमने पढ़ा था, a raise to power m into a raise to power n है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, a raise to power m plus n. तो मतलब x raise to power a plus b या एम प्लस एन। तो यहाँ से क्या हो जाएगा टू इंटू एक्स और थ्री प्लस माइनस मल्टीप्लाई होकर माइनस आ गया, तो ये बन जाएगा two x raise to power two.
ठीक है, इसमें तो हमने एक्सपोनेंट्स का यूज़ किया और ऐसे करके हमने सॉल्व कर लिया। ये एक्सपोनेंट्स आपने पढ़े हैं सेवेंथ क्लास में, एट्थ में भी है। ये भी एक तरीका हो सकता है इसको सॉल्व करने का, और एक और भी तरीका हो सकता है, वो मैं बाद में इसलिए बता रही हूँ क्योंकि उसमें हम सीधा कैंसिल करेंगे और कैंसिल करने में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि ऐसा क्यों किया, तो वो चीज़ आपको देखनी है। तो ध्यान से देखो बच्चों, यहाँ पर आप बिल्कुल ध्यान से देखेंगे, ये तो हो गया वन मेथड, मतलब मेथड नंबर वन जिसमें आपने एक्सपोनेंट्स को यूज़ कर दिया। सेकंड जो मेथड होगा ना, उसमें क्या करेंगे, सिक्स के भी फैक्टर बना लो, सिक्स के फैक्टर हो गए टू इंटू थ्री, और x जैसे तीन बार मल्टीप्लाई है ना, तभी तो उसकी पावर थ्री आई है, तो क्या लिख दो इसको, x into x into x और नीचे आ जाएगा टू एक्स। यहाँ से भी आप कैंसिल कर सकते हो, तो यहाँ से कैंसिल करोगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, अच्छा यहाँ थ्री आना चाहिए था हमारा, टू थ्री आया ना, तो यहाँ से हमारा कैंसिल हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, एक एक्स से एक एक्स कैंसिल हो गया, तो अब क्या बचा यहाँ से, थ्री बचा और दो एक्स बचे, तो three x raise to power two, ये भी तरीका हो गया। अब ये सोचोगे कि मैम ऊपर वाला करें या नीचे वाला, करेक्ट कौन सा है, तो बच्चों दोनों के दोनों है यहाँ से सही, कोई भी मेथड यहाँ से रॉन्ग नहीं है। तो अगर आपको टीचर, अ, समझाए आपके स्कूल में फर्स्ट मेथड से बताए तो फर्स्ट से कर लो, सेकंड से बताए सेकंड से कर लो, और आपको जो इजी लगे उससे आप कर सकते हो। ठीक है, चलो जल्दी से बताओ कि ये छोटा सा क्वेश्चन समझ आया, क्योंकि छोटे-छोटे स्टेप लेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे और भाई बड़ी रेस को जीतेंगे। ठीक है, चलो जल्दी से बताओ, यहाँ तक समझ आया बच्चों, समझ आया सभी को? बढ़े आगे, चलो बिल्कुल सही। उसके बाद देखते हैं आगे, नेक्स्ट है हमारे पास, थोड़ा सा इससे बड़ा नंबर ले लेते हैं, डू द फॉलोइंग डिवीजन. इसमें भी क्या है, minus twenty x raise to power four in मतलब divided by ten x raise to power two. ठीक है, इसको क्या करेंगे, देखो सेम चीज माइनस ट्वेंटी, अब हम इसको एक्सपोनेंट नहीं लगाएंगे क्योंकि अब आपको पता ही चल गया कि कैसे हम एक्स को कैंसिल कर सकते हैं। तो minus twenty into x raise to power four upon ten into x raise to power two. ये इंटू का साइन आप लगाओ या ना लगाओ बात बराबर ही है, क्योंकि जो भी कोफिशिएंट है वो वेरिएबल के साथ बच्चों मल्टीप्लाई में ही होता है। ठीक है, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको सेपरेट कर दो, ट्वेंटी को लिख दो आप टू इंटू टेन और x raise to power four को बच्चों x into x into x into x और अपॉन में आप कर सकते हैं टेन इंटू एक्स इंटू एक्स, और यहाँ से क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं। टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, एक एक्स से एक एक्स और दूसरे एक्स से दूसरा एक्स कैंसिल, तो ये बनेगा हमारे पास minus two x raise to power two. ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो कर दिया हमने यहाँ से इसको डिवाइड। चलिए बताइए, इजी इजी लग रहा है सभी को अभी तक? कोई किसी को किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम जल्दी से बताएंगे बच्चों। इजी पीजी है ना, वैसे बहुत देर हो गई बच्चों को, है ना, इजी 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 क्वेश्चन करते हैं, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारे पास इस तरह का क्वेश्चन। अब इसमें मोनोमियल ही चल रहा है, मतलब टर्म एक ही चल रही है, अभी हम कुछ कर नहीं रहे हैं उसमें, लेकिन यहाँ पर क्या है, अब थोड़ा सा डिफरेंट आ गया। तो मोनोमियल की प्रैक्टिस करके फिर बाइनोमियल पर चढ़ेंगे, तो इनकी प्रैक्टिस साथ के साथ करते जाओ। तो क्या करना है, अब आपके लिए बिल्कुल ईजी और हो गया। तो ये हो जाएगा सेवन एक्स स्क्वायर, क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर और क्या हो जाएगा जेड स्क्वायर। नीचे लिखेंगे बच्चों हम फोर्टीन एक्स वाई जेड। तो ये हमारे पास क्या बनेगा सेवन एक्स को हम क्या लिख सकते हैं एक्स इंटू एक्स, वाई को हम क्या लिख सकते हैं वाई इंटू वाई, और जेड को क्या लिख सकते हैं जेड स्क्वायर को जेड इंटू जेड। नीचे आ जाएगा बच्चों हमारे पास fourteen into x into y into z. ठीक है, यहाँ से हम कैंसिल करेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन और सेवन टू ज़ा फोर्टीन। एक एक्स को एक एक्स से कैंसिल करेंगे, वाई को वाई से कैंसिल करेंगे और जेड को जेड से कैंसिल करेंगे। अब ऊपर हमारा क्या बचेगा एक्स वाई जेड, तो हम क्या लिखेंगे एक्स वाई जेड और नीचे लिखेंगे टू। और कभी-कभी आपको ये आंसर ऐसे भी लिखा हुआ मिला, मिल सकता है one by two x y z. तो one by two x y z लिखा हो या फिर x y z upon two, दोनों केस में हमारा आंसर क्या है सेम का सेम ही है। ठीक है, तो ये बना हमारा आंसर जिसमें हमने क्या किया, मोनोमियल को डिवाइड किया मोनोमियल से। चलो अब जल्दी से बताएंगे, यहाँ तक पता चला। ये एक बिल्कुल बेसिक स्टेप था, जैसे आप छोटी क्लासेस में डिवीजन सीखते हो ना छोटे-छोटे नंबर लेकर, तो ये मोनोमियल क्या है वो ही हमारे छोटे-छोटे नंबर। उसके बाद हम बढ़ेंगे आगे। नेक्स्ट में बच्चों हमारे पास होगा division of a polynomial by a monomial. Polynomial में बच्चों कुछ भी हो सकता है, मतलब दो टर्म भी हो सकती हैं, तीन भी हो सकती हैं, चार भी हो सकती हैं, क्योंकि जब उसने पोली कह दिया तो पोली में तो कुछ भी लिख दो, लेकिन एक से तो ज़्यादा ही रहेगी, ये बात भी ध्यान रखनी है। ठीक है, तो मान लो हमारे पास कोई ये क्वेश्चन है, ये हमारे पास एक क्वेश्चन है जिसमें हमें क्या करना है, डिवाइड करना है इसको इससे। तो ये क्या हो गया, पॉलिनोमियल ले लिया सीधा ही हमने। अगर बाय हो तो भी सेम करेंगे, ट्राई हो तो भी और पोली हो तो भी, मतलब दो हो टर्म, तीन हो, चार हो, सेम रहेगा। लेकिन यहाँ पर भी ना दो मेथड्स हैं हमारे पास, इसको भी करने के क्या है, दो मेथड है। अब हम एक्सपोनेंट्स वाला हटा देंगे क्योंकि एक्सपोनेंट्स वाला यहाँ के लिए बहुत बड़ा रहेगा। अब हम और दो नए मेथड करेंगे। हालांकि एक अभी आपने किया हुआ है बाय टेकिंग कॉमन। पहला मेथड तो क्या होगा कि हम कॉमन निकालेंगे इसमें से कुछ, और दूसरा मेथड होगा कि सबके नीचे ऊपर अलग अलग, मतलब सबके नीचे अलग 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 लिखकर फिर डिवाइड करना। ठीक है, तो सबसे पहले जानो कि मेथड वन क्या होता है।
क्योंकि मैं क्यों बता रही हूँ आपको, देखो वैसे करने को तो एक मेथड से ही करना है हमें, मैं आपको एक बता सकती हूँ, आप एक अच्छे से कर सकते हो, लेकिन सोचो कि कभी आप किसी और की नोटबुक देखो या टीचर आपको किसी और तरीके से बताए तो आपको क्या लगेगा कि ये कौन सा तरीका आ गया है ना। तो दो तीन मेथड सीख लेते हैं, जिस क्वेश्चन में जो बेस्ट लगे वो मेथड आप यूज़ कर देना, ठीक है। तो चलो फर्स्ट मेथड में हम क्या करेंगे, बाय टेकिंग कॉमन, ठीक है। मेथड नंबर वन जो हम लिखेंगे यहाँ से, मेथड वन में बच्चों हम क्या करेंगे, वी विल टेक कॉमन। क्या लेंगे, कॉमन लेंगे, ठीक है, बाय टेकिंग कॉमन। और बाय टेकिंग कॉमन जैसे कि हमने फैक्टर्स में भी किया था, सेम वही करेंगे यहाँ पर भी। तो ये 24 तो ऑलरेडी कॉमन यहाँ दे ही रखा है, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर 24, यहाँ पर लिखेंगे एक्स स्क्वायर वाई जेड बच्चों, फिर हम लिखेंगे x y square z plus x y z square और डिवाइड करेंगे इसको एट एक्स वाई जेड से। अब ऊपर से क्या क्या कॉमन आ सकता है ये है देखने वाली बात। अब ध्यान से देखो, सब पहले मुझे बताओ कि सबको पता है कि कॉमन हम कैसे निकालते हैं, मतलब कैसे पता चलता है कि कौन सी टर्म कॉमन है। वो पता लगाने के लिए आप सबसे पहले जो भी आपको टर्म्स गिवन है उनको ध्यान से देखो। यहाँ पर है एक्स वाई जेड, हालांकि एक्स का स्क्वायर है लेकिन basic term x y z तीनों है। यहाँ भी एक्स वाई जेड है, यहाँ भी एक्स वाई जेड है, यानी कि एक एक एक्स वाई जेड तो तीनों में ही है। वो अलग बात है कि फर्स्ट में एक्स का स्क्वायर है, सेकंड में वाई का स्क्वायर है और थर्ड में जेड का स्क्वायर है। तो यहाँ भी हम एक एक तो ले ही सकते हैं एक्स वाई और जेड, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ से बच्चों, हम लेंगे twenty four, x y z common ले लेंगे हर एक में से। क्या ले लेंगे, एक्स वाई जेड कॉमन लेंगे। अब फर्स्ट वाले के पास दो एक्स थे तो एक एक्स बच गया और वाई जेड कॉमन आ गया बाहर, प्लस बच्चों इसमें से वाई जेड तो बाहर आ गए, सॉरी एक्स और जेड तो बाहर आ गए, वाई स्क्वायर है तो एक स्क्वायर बाहर और दूसरा अंदर, प्लस यहाँ पर एक्स वाई जेड स्क्वायर है तो बच्चों एक्स और वाई बाहर, जेड भी बाहर आएगा, दो है तो एक जेड अंदर, ठीक है। ये कॉमन का पता चला, जल्दी से बताओ ये पता चला कि कॉमन कैसे लिया, या इसको एक बार फिर से बताएं, जल्दी से बताएंगे। डन है, वेरी गुड। दोबारा बताएं, चलो इसको और थोड़ा खोल कर बताने की कोशिश करते हैं, कैसे करें, एक बार और देख लो इसको, क्योंकि ये क्वेश्चन इस तरह के बेहद खास है और बच्चों आपके एग्जाम या टेस्ट में ये आएंगे ही ज़रूर। 24, जो चीज़ कॉमन आएगी उसको मैं ब्लू से लिख देती हूँ, एक्स वाई Z, यहाँ भी X Y Z, X Y Z. अब ये मत पूछना कि मैम ये सारे एक जैसे क्यों लिख दिए, क्योंकि हमारे पास है इसकी पावर, तो मैंने यहाँ टू लिख दिया, ये है टू और ये है टू, या ताकि आपको क्लियर हो जाए कि ये अलग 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 हैं, मतलब डबल डबल है। ये हो जाएगा एक्स वाई जेड। अब देखो X Y Z, X Y Z, X Y Z तीनों में ही है ना, तीनों में ही एक्स वाई जेड दिखाई दे रहा, तो एक्स वाई जेड क्या आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा, तो ये बन जाएगा बच्चों ट्वेंटी फोर एक्स वाई जेड। अब जिसके ऊपर स्क्वायर है, इसीलिए रेड से लिखा था, जिसके ऊपर स्क्वायर है मतलब वो दो हैं, एक बाहर आ जाएगा तो एक उसके साथ वाला अंदर ही रहेगा। तो फर्स्ट में एक्स के ऊपर स्क्वायर है तो एक्स रह जाएगा, दूसरे में वाई और तीसरे में जेड, बस ये हो गया एट एक्स वाई जेड। यहाँ से बच्चों जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर दो, ये हो जाएगा एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और एक्स वाई जेड पूरा एक्स वाई जेड से कैंसिल हो जाएगा। आंसर बनेगा यहाँ से three x plus y plus z, ये हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो ये तो था मेथड वन जिसमें हमने कॉमन लिया। एक और दूसरा मेथड भी हो सकता है और वो होगा इन जो एट वाई जेड है ना, इसको तीनों टर्म्स के नीचे अलग-अलग लिख लो। कैसे, देखो यहाँ पर करते हैं मेथड टू। ध्यान से देखना, जो आपको अच्छा लगे और मुझे बताना इस मेथड के बाद, मेथड टू के बाद कि कौन सा मेथड आपको इजी लगा और किससे आप करना प्रेफर करोगे। हमारे पास था twenty four x square y z बच्चों, x y square z plus x y z square और नीचे था एट एक्स वाई जेड। अब मैंने क्या कहा है कि सबके नीचे अलग-अलग कर दोगे तो ये ट्वेंटी फोर कहाँ जाएगा, ट्वेंटी फोर किसके नि-, अ, साथ जाना चाहिए, फर्स्ट वाले के साथ जाएगा, सेकंड वाले के साथ जाएगा या थर्ड वाले के साथ जाएगा। ट्वेंटी फोर का क्या करेंगे, मान लो इसके नीचे हमने ये लिख दिया, इसके नीचे भी ये लिख दिया, इसके नीचे भी ये लिख दिया, अलग-अलग करके ट्वेंटी फोर का क्या करेंगे, बताएगा जरा कोई मुझे कि ट्वेंटी फोर का क्या करेंगे। ट्वेंटी फोर को कहाँ लिखेंगे, कहाँ लिखेंगे बताओ, ट्वेंटी फोर को कहाँ लिखेंगे? ट्वेंटी फोर बाहर है ना, तो इसका मतलब ये सब के साथ मल्टीप्लाई में है बच्चों। इसका मतलब है कि ट्वेंटी फोर इसके साथ भी मल्टीप्लाई है, फर्स्ट टर्म के साथ भी, ट्वेंटी फोर बच्चों सेकंड टर्म के साथ भी मल्टीप्लाई में है, और ट्वेंटी फोर जो है वो थर्ड टर्म के साथ भी मल्टीप्लाई में है। तो सबके साथ लिखकर नीचे जो है डिवाइड में सबके एट एक्स वाई जेड लगा दो, eight x y z, eight x y z, ठीक है। यहाँ से अब कैंसिल कर लो, एट से ये कैंसिल थ्री पर, यहाँ पर ये कैंसिल थ्री पर, यहाँ पर ये कैंसिल थ्री पर, एक्स से एक एक्स कैंसिल। अब यहाँ सीधा भी कर सकते हो, दो बार लिखो फिर काटो, ऐसे भी काट सकते हो, नहीं तो आप एक को कट कर सकते हो, ठीक है।
ऐसे भी काट सकते हो, दो को काट दो एक बचेगा, या फिर क्या करो दो बार लिख दो इसको, एक को कैंसिल कर दो, ठीक है। तो कट करके यहाँ क्या लिख दो वन, ये y y cancel, z से z cancel, उसी तरह x से x cancel, z से z cancel, y से एक y, इससे x से x cancel, y से y cancel, z से एक, एक कट गया, दो में से एक कटा तो एक बचा ना। तो फर्स्ट में से क्या बचा, देखो थ्री बचा और ये वन किसके ऊपर लिखा हुआ x, तो x बचा, यहाँ से थ्री वाई बचा और यहाँ से थ्री जेड बचा, ठीक है। कौन कौन से बचे फिर से देखते हैं। यहाँ से ये x स्क्वायर में था, यहाँ से y स्क्वायर में था, यहाँ से z स्क्वायर में था, तो एक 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 कैंसिल होकर एक एक बच गया। अब यहाँ से थ्री कॉमन ले लेते हैं, थ्री कॉमन लेंगे, अंदर बचेगा x plus y plus z। अब फर्स्ट से क्या आंसर था, यही आंसर था। सेकंड से क्या आंसर आया, सेकंड से भी यही आंसर आया, तो कोई डिफरेंस है दोनों में? बताइए जरा, कोई डिफरेंस है दोनों में? नहीं है ना, कोई डिफरेंस नहीं है। देखो जरा ध्यान से, कोई डिफरेंस है? नहीं है। यानी कि अगर कोई बच्चा ऐसे क्वेश्चन करता है तो भी उसके पूरे नंबर आएंगे, कोई बच्चा ऐसे क्वेश्चन करता है उसके भी पूरे नंबर आएंगे। तो इसमें आपको ये घबराने की जरूरत नहीं। कई बार बच्चे क्या करते हैं, मान लो किसी ने ये मेथड अच्छे से सीख लिया, दूसरे ने दूसरा मेथड अच्छे से सीख लिया, अब कई बार एक बच्चा जो बीच में है, मान लो वो मेरा भी फ्रेंड है, इसका भी फ्रेंड है, अब दोनों मिलके उसको बताएं तो उसको कन्फ्यूजन होगा कि कौन सा सही है, मुझे सही वाला बताओ। तो कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, दोनों ही मेथड सही है, जो आपको समझ आए वो करेंगे। चलो अब बता दो कि कौन सा मेथड आप बच्चों को ईजी लगा, आप कौन सा मेथड प्रीफर करेंगे? आप ऐसे ये फर्स्ट कॉमन लेने वाला करेंगे या ऐसे अलग-अलग लिखने वाला करेंगे? जल्दी से बताओ, अब मुझे पता होना चाहिए ना भाई बच्चों को कौन सा मेथड इजी लग रहा है। आगे जब एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे तो उसमें आप वाला ही मेथड डालने की कोशिश करेंगे। चलो जल्दी से बताओ कौन सा मेथड इजी लगा, फर्स्ट लगा या सेकंड लगा? फर्स्ट मेथड लगा या सेकंड लगा बच्चों? चलिए फर्स्ट अच्छा लगा, चलो सबको फर्स्ट अच्छा लगा। हाँ फर्स्ट वैसे इजी है, इसमें कुछ अलग अलग करने की जरूरत नहीं है, अपना कॉमन लो और निकाल दो। तो चलो ये डिवाइड हुआ, उसके बाद हमारे पास कुछ और क्वेश्चन है। हमारे पास मान लो इस तरह के क्वेश्चन आ जाए, ये वाला इसमें भी क्या है ये, और इसको डिवाइड करना है इससे, तो इसमें क्या करेंगे, देखो सबसे पहला काम क्या होता है ना, क्वेश्चन को बहुत अच्छे से देखो। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे, देखो z है यहाँ पर, यहाँ पर क्या है five z square minus eighty divided by five z. अब ये बच्चों मैं आपकी हेल्प से करूंगी, ठीक है, आप मुझे बताते जाएंगे। सबसे पहले तो ये बताओ कि जो ये ऊपर वाली टर्म है इसमें z into five z square minus eighty है, तो ऊपर वाले में तो z ब्रैकेट के अंदर तो है नहीं, तो z तो कॉमन आएगा नहीं, तो क्या चीज़ कॉमन आ सकती है?
क्या चीज़ ऊपर से कॉमन आ सकती है? क्योंकि आपने कहा ना कि वैसे भी ये वाला जो क्वेश्चन है उसमें तो हम अलग-अलग लिखने वाला कर भी नहीं सकते, क्योंकि अलग-अलग करोगे तो और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो हम कॉमन लेकर ही करेंगे। तो ऊपर वाले जो पॉलिनोमियल है उसमें से क्या कॉमन आ सकता है वो बताओ पहले। स्टेप बाय स्टेप आप भी करोगे, समझोगे ना, तो आपको बहुत ईजी लगेगा ये क्वेश्चन। चलो जल्दी से बताओ क्या कॉमन आ सकता है बच्चों, यहाँ से क्या कॉमन आएगा? कितना कॉमन आ रहा है? वेरी गुड, कितना कॉमन आ रहा है? Five. Very nice, very nice. क्या लिखेंगे? Z, यहाँ से कॉमन लेंगे बच्चों फाइव। देखो यहाँ पर ना मल्टीप्लाई करके फाइव लगा दे तो ज़्यादा सही है, क्योंकि कोफिशिएंट जनरली हम आगे लिखते हैं, लेकिन यहाँ फाइव में इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि यहाँ से कॉमन आया है ये, तो कॉमन आ गया तो फाइव जेड स्क्वायर में से बच्चों फाइव कॉमन आ गया तो जेड स्क्वायर बचा, और एट्टी में से फाइव कॉमन आ जाएगा तो क्या बचेगा? एट्टी में से हम फाइव कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा? अब ये मत कहना कि मैम सेवेंटी फाइव बच जाएगा, फाइव आपने निकाल दिया है ना, आई एम श्योर कि ऐसा तो नहीं कहेंगे कि सेवेंटी फाइव बचेगा। क्या बचेगा बच्चों? एट्टी के फैक्टर बनाकर देख लो, फैक्टर नहीं बनाने तो एट्टी को फाइव से डिवाइड करके देख लो। फाइव वन ज़ा फाइव, यहाँ बचेगा थ्री, लगाएंगे ज़ीरो, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, कितना बचेगा यहाँ पर? माइनस सिक्सटीन। कितना बचेगा? सिक्सटीन। डिवाइड करके देखना है क्योंकि ब्रैकेट के बाहर जो नंबर है वो बाद में ब्रैकेट वाले जो टर्म्स हैं उनसे मल्टीप्लाई होता है बच्चों, ठीक है। चलो इतनी बात समझ आई। उसके बाद है बच्चों यहाँ पर कोई बात नहीं, अगर कोई बच्चा लेट आया है तो बच्चों अभी समझ लो ध्यान से, ठीक है, लेकिन फिर भी रेगुलर होना और टाइम से होना बहुत ज़रूरी है। फाइव जेड ब्रैकेट मतलब जेड प्लस फोर, ठीक है। चलो अच्छा, स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस हैं, ठीक है, आप मुझे टाइमिंग बता सकते हैं कि आपके बच्चों की जो स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस हैं वो कितने बजे से कितने बजे तक होती हैं, ठीक है। अब बच्चों हम चाहें तो इसको यहीं पर कैंसिल कर सकते हैं फाइव को फाइव से। अब देखो ऊपर फाइव जेड और नीचे ऊपर जेड फाइव और नीचे फाइव जेड है, तो बात एक ही है, दोनों मल्टीप्लाई में है, जेड से जेड कैंसिल कर दूँ। ऊपर बचेगा हमारे पास जेड स्क्वायर माइनस सिक्सटीन, नीचे बचेगा जेड प्लस फोर। अब ऊपर से फिर से कुछ कॉमन नहीं आ रहा, कॉमन नहीं आ रहा तो हम फैक्टर्स बना लेंगे। कैसे बनाएंगे फैक्टर्स? कोई बच्चा कुछ थोड़ा सा आइडिया देना चाहे कि कैसे बनाएंगे जेड स्क्वायर माइनस सिक्सटीन के फैक्टर, कैसे स्टार्ट, कैसे होंगे, कैसे बनाएंगे? कोई बात नहीं बच्चों, कोई बात नहीं, आप बस जो आपको पढ़ाया जा रहा है वो अच्छे से पढ़ो ध्यान से।
देखो 16 जहां भी आपको दिखा या 9 या 25, इसका मतलब कि वो क्या है, स्क्वायर नंबर है, किसी ना किसी के स्क्वायर बनते हैं। तो 16 बनता है बच्चों 4 का स्क्वायर, तो z square minus four square, और यहाँ लिख देंगे हम z plus 4। ठीक है, हमने इसको 16 को क्या बना दिया, 4 स्क्वायर लिख दिया। अब ये वाली आइडेंटिटी हमें याद है, ऑब्वियसली हमें याद है। अब ये मत कहना कि मैम भूल गए, प्लीज़, है ना, क्योंकि इतनी बार हम पढ़ चुके हैं। तो आइडेंटिटी फिर से फिर मैं लिख देती हूँ ताकि आप बच्चे अगर भूल भी गए हैं तो याद आ जाए कि A square minus B square is equal to बच्चों A minus B into A plus B. ठीक है, मतलब ये बना z minus four और z plus 4, और नीचे हम लिखेंगे z plus 4। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से z plus 4 से z plus 4 cancel, ये बचेगा z minus 4। क्या बचेगा, z minus 4, और z minus 4 यहाँ से है हमारा आंसर। चलिए बताइए कैसा लगा क्वेश्चन, इजी पीजी? भाई अब तो बहुत दिन हो गए आप बच्चों को इजी पीजी बोले, तो या तो इजी आपको लगना बंद हो गया, मुश्किल टॉपिक आ गए हैं, या फिर आप बोलना भूल गए हैं। बोलना मतलब आप कमेंट में लिखते हो तो वो भी बोलना ही है भाई, मुझे तो वही आवाज़ सुनाई देती है जो आप कमेंट में लिखते हैं। ठीक है, तो अब मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना कि इजी पीजी लगा या मुश्किल लगा। मुश्किल लगा तो भी क्या करना है, एक दो बार प्रैक्टिस करनी है, इजी लगने लग जाएगा। ठीक है, तो इजी पीजी लेमन स्क्वीजी ना लगे लेकिन इजी तो ज़रूर लगा होगा, है ना। तो इसमें हमने किया ही क्या, देखो अब तक जितना पढ़ा था हमने फैक्टर्स बनाने सीखे थे, इस वाले में हमने पहले कॉमन लिया, कॉमन लेना सीखा था हमने, दूसरा फिर हमने फैक्टर बनाने सीखे थे, फिर हमने फैक्टर बना लिए, फिर अभी हम डिवाइड करना सीख रहे थे, हमने डिवाइड कर दिया, मतलब सारे के सारे जो हमने कॉन्सेप्ट सीखे सब मिलकर आ गए इस क्वेश्चन में। तो ऐसे ही होता है, आपको जो बेसिक छोटी छोटी चीज़ें बताई जाती हैं वो ऐसे किसी क्वेश्चन में शामिल हो जाती हैं। ठीक है, चलो इजी, बढ़े आगे। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं बच्चों और आगे देखते हैं आप बच्चों का फेवरेट सेगमेंट, और वो है क्विज। चलो तो क्विज का बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन है ये, जो अभी हमने किया उसी से मिलता जुलता है ये, twelve M square minus twenty seven. देखते हैं कितने बच्चे सही रिप्लाई कर पाते हैं। जिन्होंने अभी वाला क्वेश्चन ध्यान से सुना होगा उनका आएगा ये बिल्कुल सही। बताइए।
चलिए बताएंगे बच्चों क्या बनेगा यहाँ से सही जवाब। कॉमन ले सकते हो, जो आपको लगे वो चीज़ आप कॉमन ले सकते हो। नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास यहाँ पे x square plus four x minus twenty one. चलिए डन है बच्चों। अब देखो यहाँ वाला अभी अभी हमने ऐसा ही क्वेश्चन किया था। ये बच्चों यहाँ से twelve m square minus twenty seven. अब m तो दोनों के साथ है नहीं, इसका मतलब m तो कॉमन नहीं आएगा, लेकिन 12 और 27 के हम क्या बनाएंगे यहाँ पर फैक्टर्स करेंगे। तो 12 के आप फैक्टर्स बनाओगे तो ये आ जाएगा आपका 3 इंटू फोर। वैसे बहुत सारे हो सकते हैं, इसका 2 इंटू सिक्स हो सकता है, 12 इंटू वन हो सकता है, पर हम 3 इंटू फोर लिख रहे हैं। वो इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि 27 3 के टेबल में आता है। कितने ज़ा पर आता है भाई, अगर हम लिखें तो कितने ज़ा पर 27 आता है, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो 3 और 9। वैसे three into three into three तीन बार लिख सकते हो आप, बट मैंने 9 इसलिए लिखा है क्योंकि यहाँ से हम एक ही 3 हमें कॉमन मिलेगा, तो आप थ्री इंटू थ्री दो बार लिख लोगे तो वो 9 ही अंदर रह जाएगा। तो यहाँ से बच्चों लिया हमने 3 कॉमन, बाहर बचेगा, अंदर बचेगा four m square minus nine. अब 4 और 9 हमें पता है कि स्क्वायर नंबर है, 4 जो है वो 2 का स्क्वायर है और थ्री नाइन जो है वो 3 का स्क्वायर है। तो इसको कैसे लिख सकते हैं हम, इसको, इसको हम लिख सकते हैं 3 और 4 को बना सकते हैं बच्चों टू एम और इसका करेंगे होल स्क्वायर माइनस नाइन को लिख सकते हैं हम 3 स्क्वायर, ठीक है। और ये हमने करी यहाँ से ब्रैकेट क्लोज, और ये हमारी क्या बन गई आइडेंटिटी जो हमने अभी अभी पढ़ी थी। क्या पढ़ी थी identity? A square minus B square equal to A minus B into A plus B. आप देखो एक चीज नोट करना कि जहां भी आपकी आइडेंटिटी आती है वहां पर आइडेंटिटी मैं पूरी लिखती हूँ, ऐसा नहीं है कि बच्चों आपने पहले पढ़ ली थी। तो आपको भी अगर किसी क्वेश्चन में आइडेंटिटी यूज करनी है तो ब्रैकेट में उसको मेंशन जरूर कर देना। कई बार क्या होता है कि वहां पर आपके नंबर कटने के चांसेस रहते हैं अगर आप एक्टिव यो मेंशन नहीं करते हो कि आपने किस आइडेंटिटी को यूज किया है, ठीक है।
तो थ्री तो रहा हमारा यहाँ कॉमन, एक ही बच्चों, एक ही जगह बच्चों यहाँ पर है हमारा टू एम, कंपेयर करें तो एक ही जगह है टू एम और बी की जगह है बच्चों थ्री, तो लगा दो थ्री क्या हो जाएगा टू एम माइनस थ्री और टू एम प्लस थ्री, ये बन गया आंसर। और ये हमें दिखाई दे रहा है भाई, मुझे दिखाई दे रहा है ऑप्शन सी पर। तो बताओ जरा आप बच्चों का, कितने बच्चों का सही है ये सी ऑप्शन? चलो डन। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट, अब ये क्वेश्चन है, देखो इसमें क्या है x square plus four x minus twenty one, इस ये भी क्या है एक वो तरीका है, इस मतलब ये भी एक डिफरेंट तरह का क्वेश्चन है जिसमें आपको एक डिफरेंट मेथड यूज करना पड़ता है FACTORISATION का। इसमें क्या है, ये हमारी एक तरह से वैसे तो आइडेंटिटी है, एक्स स्क्वायर प्लस क्या लिखेंगे हम two a b plus b square, लेकिन आपको कहीं से भी ट्वेंटी वन जो है किसी का भी स्क्वायर बनता नहीं दिख रहा है, ठीक है। और अगर मैं इसको रूट में लगाएंगे तो वो और मुश्किल बन जाएगा। तो इस तरह के जो क्वेश्चन है जहां पर एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और एक कांस्टेंट टर्म दिखे बच्चों, वहां पर एक नया मेथड जो कि अगर किसी बच्चे को आता है तो सही किया होगा, उसमें यूज करते हैं splitting the middle term. I hope कि आपने नाम सुना होगा, अगर नहीं सुना हुआ तो अब तो मैं बता ही रही हूँ, अगली क्लास भी हम इसी पर करेंगे डिवीजन के साथ साथ, क्योंकि स्प्लिटिंग द मिडल टर्म भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एट्थ क्लास का, नाइन्थ का और टेंथ का। कौन सा? स्प्लिटिंग द मिडल टर्म, मतलब बीच वाली टर्म को दो पार्ट में तोड़ देना, तो तीन जो टर्म है उनकी चार बना देना। अब कैसे तोड़ेंगे इसको दो पार्ट में? चार जो है उसको दो पार्ट में तोड़ेंगे। किन दो पार्ट में? ऐसे नंबर्स में तोड़ेंगे बच्चों जिनको मल्टीप्लाई करने से तो आए 21 और जिनको ऐड और सब्ट्रैक्ट करने से, यहाँ पर क्योंकि माइनस का साइन है तो सब्ट्रैक्ट करने से आए 4। ऐसे दो नंबर में तोड़ो जिनको मल्टीप्लाई करने से तो क्या आए, मल्टीप्लाई करने से तो आए 21 और सब्ट्रैक्ट करने से आए 4। तो ऐसे कौन से दो नंबर है जिनको मल्टीप्लाई करके 21 आता है और सब्ट्रैक्ट करके 4 आता है, बताना जरा। मल्टीप्लाई करके 21 और उनमें से बड़े में से छोटा सब्ट्रैक्ट कर दें तो 4 आ जाता है। जल्दी से बताएंगे कौन से दो नंबर हैं ऐसे, जल्दी से बताओ कौन से दो नंबर हैं ऐसे जिनको मल्टीप्लाई कर दें तो 21 आए और सब्ट्रैक्ट कर दें तो 4 आए। कौन से? 7, वेरी गुड, और 3, यहाँ पर 7 माइनस 3, ठीक है। तो हम क्या लेंगे यहाँ पर 4 को दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे जो कि बनेगा हमारा सेवन एक्स और माइनस फोर एक्स और साथ में है minus twenty one, four x नहीं थ्री एक्स।
अब क्या लेंगे, इन दोनों में से कॉमन और यहाँ से कॉमन ले लो। अब यहाँ से x कॉमन आ जाएगा, यहाँ पर बचेगा x प्लस सेवन, और लास्ट वाले दो में से बच्चों माइनस का कॉमन ले लो और एक थ्री कॉमन ले लो, अंदर बचेगा x और बाहर माइनस है तो अंदर साइन चेंज हो जाएगा तो प्लस सेवन। अब इन दोनों और इन दोनों में से कॉमन लोगे तो x प्लस सेवन और x माइनस थ्री, ये दो फैक्टर्स हो गए। तो x प्लस सेवन और x माइनस थ्री है हमारे पास ऑप्शन बी, तो करेक्ट आंसर बना ऑप्शन बी। अब इस तरीके की आप बच्चों को और प्रैक्टिस करनी है, ऑब्वियसली करनी है, करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। किस किस को ये तरीका आता था वो बच्चे मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और नहीं आता था तो भाई प्रैक्टिस करने के लिए तो हम डेली आते ही हैं, इस मेथड की प्रैक्टिस करेंगे और साथ ही साथ डिवीजन करेंगे। और ये दोनों ही चैप्टर बच्चों बेहद खास हैं, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एंड आइडेंटिटीज़ भी और FACTORISATION भी। बार बार कह रही हूँ, नाइन्थ और टेंथ में आपको इनकी बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है। और अगर नहीं पढ़े तो नाइन टेंथ में मुझे याद भी बहुत करोगे कि मैम ने इतना बार कहा था कि पढ़ लो बच्चों, ये आपके नाइन टेंथ में काम आएंगे। फिर तो फिर बोलते ना कि फिर पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, तो फिर तो कोई फ़ायदा भी नहीं होगा। तो अभी जब मैं आपको कह रही हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है, इनको समझो ध्यान से, तभी सुनने का फिर फ़ायदा है, ठीक है। तो चलो भाई, मुझे पता है कि सारे बच्चे बहुत अच्छे और समझदार हैं, जो टीचर बताती हैं उनको फॉलो भी करते हैं, तो इनके प्रैक्टिस बच्चों जारी रखिए और हम तो डेली करते रहेंगे, ग्यारह बजे मिलते रहेंगे। तो हमारी जो कल की क्लास रहने वाली है बच्चों, उसमें भी हम क्या पढ़ेंगे, डिवीजन ऑफ पॉलिनोमियल्स, साथ ही साथ जो ये नया मेथड ऑफ FACTORISATION हमने पढ़ा है, ठीक है, जो कि आगे भी आपके काम आएगा, स्प्लिटिंग द मिडल टर्म, उसके भी हम प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। तो सेम चैप्टर रहेगा हमारा अगली क्लास में भी, लेकिन आप बच्चों को क्या करना है, रेगुलर रहना अपनी क्लास में और लेट बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे बच्चों अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।